PTC India finance के स्टॉक को आखिर हुआ क्या है? 30 जनवरी को ये स्टॉक लगभग 70 रुपीस के आसपास कामकाज कर रहा था और अब लगभग गिरता गिरता 38 रुपीस के आसपास आ चुका है। मोटा मोटा अगर देखें शेयर जस्ट हाफ हो चुका है। लगभग ये स्टॉक अपने हायर लेवल से 50% की गिरावट दिखा चुका है। और अब सवाल यहाँ पर यह है कि आखिर इसके अंदर ऐसी खबर क्या है जो स्टॉक की इतनी पिटाई हो रही है। वन वे रैली दिखाने के बाद ये स्टॉक जो इतनी बड़ी करेक्शन आपको दिखा रहा है, इस करेक्शन में करना क्या है कि अगर देखा जाए तो कंपनी में अर्निंग भी है, कंपनी ग्रोथ के पाथ पे भी है, पर फिर भी ऐसी क्या खबर है जो उस कंपनी के शेयर की इतनी जबरदस्त पिटाई हो रही है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, आखिर जानते हैं PTC India finance के अंदर चल क्या रहा है। हेलो फ्रेंड्स, मैं VIPIN JAIN, founder of learn equity with VIPIN JAIN. Friends, power sector के अंदर जबरदस्त तेजी देखी गई। पावर सेक्टर के अंदर चाहे पावर बनाने वाली कंपनी हो या फाइनेंस करने वाली कंपनी हो, सभी में वन वे रैली देखने को मिली। और बात स्वाभाविक सी भी है कि जिस तरीके का कैपेक्स प्लान इनके अंदर चल रहा है और इनके बिजनेस में अपॉर्चुनिटीज दिख रही हैं, वो क्लियर कट विजिबिलिटी दे रही थी कि आने वाला समय इन कंपनियों के लिए पॉजिटिव है और बाजार ने इनके अंदर एक तरफा वन वे रैली भी दिखाई। अब बात यहाँ पर यह भी है कि चाहे पावर बनाने वाली कंपनियां हो या पावर डिस्ट्रीब्यूशन करने वाली कंपनियां हो या पावर सेक्टर को फाइनेंस करने वाली कंपनियां हो, सभी के अंदर यहाँ पर अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है। यानी कि स्मॉल कैप और मिड कैप के अंदर जो भी पावर सेक्टर की कंपनियां हैं, चाहे वो पीएसयू हैं या प्राइवेट कंपनीज हैं, सभी में आपको अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है। अब इन सभी कंपनियों में एक कंपनी PTC India finance भी है, जो एक सरकारी एनबीएफसी है जो पावर सेक्टर को फाइनेंस करती है। रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के अंदर, ईवी सेगमेंट के अंदर ये कंपनी जो है फाइनेंसिंग का कारोबार कर रही है। और कंपनी इस समय लॉस मेकिंग कंपनी भी नहीं है, एक प्रॉफिटेबल कंपनी है जिसकी अर्निंग भी बढ़ रही है, जिसका बिजनेस भी ग्रो हो रहा है। पर फिर भी इस कंपनी के शेयर में एक अच्छी खासी गिरावट दिख रही है क्योंकि हायर लेवल से स्टॉक आधा हो चुका है। अब जिन लोगों ने इसको लोअर लेवल पे पकड़ा था वो तो अभी भी लॉस में नहीं है, जिन्होंने इसके बिजनेस को समझा था उन्हें शायद अभी भी डरना लग रहा हो, पर कुछ लोगों ने इसको हायर लेवल पे भी पकड़ा है क्योंकि पावर स्टॉक्स के अंदर जब रैली आई, वन वे रैली हुई, उस समय काफी लोगों ने इसको खरीदा भी है हायर लेवल पे। तो उनकी चिंता भी स्वाभाविक सी है कि जिस कंपनी के अंदर अभी कोई बैड न्यूज भी नहीं है, जिस सेक्टर के अंदर कोई बैड न्यूज नहीं है, फिर भी इस कंपनी के अंदर गिरावट क्यों आ रही है, ये एक बड़ा सवाल है कि ऐसा जब हो रहा है तो क्यों हो रहा है। तो अगर इसके पीछे का कारण हम ढूंढें तो एक कारण तो हमें सबसे पहले ये भी समझ में आता है कि जो पीएसयू सेक्टर के अंदर एक वन वे रैली चली, सभी small cap mid cap stock दौड़े, उसमें इस स्टॉक ने भी पार्टिसिपेट किया, उतना ही रिटर्न इस स्टॉक ने भी बनाकर दिया, मल्टी बैगर रिटर्न बनाकर दिया। अब कहीं ना कहीं गिरावट अगर आ रही है, विदाउट एनी न्यूज भी गिरावट आ रही है, कहीं ना कहीं इस स्टॉक्स पर भी प्रेशर बना रही है, यानी कि इसके अंदर भी यहाँ पर जो है प्रॉफिट बुकिंग भी देखी जा रही है और हायर लेवल से सेलिंग भी देखी जा रही है।
फिर दूसरी बात यहाँ पर यह है कि क्या कंपनी के बिजनेस को नियर टर्म में आने वाले समय में किसी तरीके की कोई थ्रेट दिख रही है, या आप कह सकते हैं कुछ दिक्कतें दिख रही हैं जिसके कारण इस कंपनी की अर्निंग गिर सकती हो, जिसके कारण इसके बिजनेस को यहाँ पर बढ़ने में दिक्कत दिख रही हो। तो ऐसा तो कहीं भी नहीं ऐसी विजिबिलिटी है कि कंपनी की अर्निंग आपको आगे गिरती हुई दिख रही हो, क्योंकि कंपनी जो है लगातार फाइनेंसिंग का अपना पोर्टफोलियो बढ़ा रही है। तो यानी कि इस कंपनी का नियर टर्म में जो है बिजनेस बढ़ने वाला है, कंपनी का प्रॉफिट बढ़ने वाला है, कंपनी की सेल्स बढ़ने वाली है। तो इन चीजों को लेकर तो यहाँ पर चिंता नहीं दिखती। बात करें अगर वैल्यूएशंस के लिहाज से भी, हाँ ये बात सच है कि कंपनी जो है एकदम से हायर लेवल पर पहुंची। कंपनी जो है अपने बुक वैल्यू के लगभग दो के मल्टीपल के आसपास आ रही थी। पर सच बात यह भी है कि पूरे पावर सेक्टर की री रेटिंग हो रही थी तो उसमें इस कंपनी की भी री रेटिंग चल रही थी। तो उस लिहाज से देखा जाए तो वैल्यूएशंस के लिहाज से भी कंपनी कहीं पर ऐसी महंगी नहीं दिखती, क्योंकि अगर इसी सेगमेंट के अंदर आप पीएसयूज के अंदर ही देखें तो इरेडा जैसी कंपनी को जो अगर हम देखें तो आज भी अपने बुक वैल्यू के लगभग चार के पांच, चार या पांच के मल्टीपल पे है, जो रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर को फाइनेंसिंग करती है। तो उस लिहाज से भी देखा जाए तो कंपनी के वैल्यूएशंस भी महंगे नहीं है। तो मोटा मोटा अगर हम देखें, एक बात तो बिल्कुल क्लियर है कि PTC India finance के शेयर में जो गिरावट है वो स्मॉल कैप और मिड कैप में जो गिरावट है कहीं ना कहीं उसका प्रेशर है जो इसके ऊपर दिख रहा है। और लोअर लेवल से जब स्टॉक्स ने इतनी बड़ी रैली दिखाई तो उस रैली के बाद ये गिरावट है। और एक बात यहाँ पर ये तो पक्की है कि ये गिरावट जो है वीक हैंड्स के हाथ से शेयर्स को निकाल कर लेके जाएगी। जब तक वीक हैंड्स इसके अंदर से एग्जिट नहीं होंगे, मुझे नहीं लगता जो है स्मॉल कैप और मिड कैप यहाँ से यू टर्न होंगे। यानी कि नियर टर्म में अगर आपको स्मॉल कैप और मिड कैप शेयर में और गिरावट दिखती है तो PTC India finance के अंदर आपको नियर टर्म में अभी और भी गिरावट दिख सकती है, क्योंकि जिन लोगों ने बिना सोचे समझे इन कंपनियों के अंदर इन्वेस्ट किया था, इनके शेयर खरीदे थे, उन्हें ही सबसे ज्यादा इस समय चिंता हो रही होगी। और जिन्होंने कंपनियों के फाइनेंशियल्स फंडामेंटल्स पढ़कर इन्वेस्ट किया है, सेक्टर का पॉजिटिव आउटलुक या नेगेटिव आउटलुक समझकर इन्वेस्ट किया है, तो मुझे नहीं लगता उनको इस गिरावट से यहाँ पर जो है चिंता हो रही होगी, क्योंकि उन्होंने शेयर को भी सही लेवल पर पकड़ा होगा और वहां से अगर थोड़ी बहुत करेक्शन आएगी तो पार्ट ऑफ द गेम होगा कि यहाँ पर जो करेक्शन है वो एक करेक्शन लोअर साइड पर भी देख सकती है, अगर शेयर जो है हायर साइड पर भी जा सकता है। तो बात करें मोटी मोटी PTC India finance के बिजनेस की, तो PTC India finance के बिजनेस का यहाँ पर लुक देखा जाए तो पॉजिटिव आउटलुक है फ्यूचर के हिसाब से। PTC India finance के फाइनेंशियल्स की भी बात करें तो उन्हें में, उनमें तो उनमें भी किसी तरीके की वीकनेस नहीं दिखाई दे रही है। PTC India finance का जो बिजनेस है उसकी ग्रोथ कर भी बात करें तो उसमें पॉजिटिव ग्रोथ दिखती है, क्योंकि जिस तरीके से पावर सेक्टर की कंपनियां फाइनेंस कर रही हैं उस व्यू के हिसाब से देखें तो PTC India finance भी जो है अपने फाइनेंस के बिजनेस को अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा है। बड़े प्रोजेक्ट्स पर ये कंपनी काम कर रही है और इस कंपनी का बिजनेस आने वाले समय में ऐसे ही ग्रो दिखाई देता है। फिर यहाँ पर मैनेजमेंट को लेकर भी कोई ऐसा इशू नहीं दिखाई देता कि कंपनी को यहाँ पर चलाने वालों में कुछ दिक्कत हो या एसेट क्वालिटी में कुछ दिक्कत हो जिसके कारण कंपनी को कुछ यहाँ पर दिक्कतें फेस करनी पड़े नियर टर्म में।
तो ये भी कारण इस कंपनी के अंदर नहीं दिखाई दे रहा। यानी कि PTC India finance के अगर फ्यूचर आउटलुक के हिसाब से देखें, लॉन्ग टर्म व्यू के हिसाब से देखें, तो मुझे अभी भी इस कंपनी के अंदर कोई थ्रेट नहीं दिखाई देती, कोई दिक्कत नहीं दिखाई देती। पर शॉर्ट टर्म के हिसाब से देखें, अगर पावर सेक्टर के शेयरों की पिटाई हो रही है, कैप और मिड कैप शेयरों की पिटाई हो रही है, तो इसकी भी पिटाई यहाँ पर स्वाभाविक है, यानी कि इसके अंदर भी आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। तो जिन लोगों ने PTC India finance को शेयर को ले रखा है और यहाँ पर अपने आप को डरा हुआ महसूस कर रहे हैं, तो मुझे लगता है उन्हें कंपनी के फाइनेंशियल फंडामेंटल्स को एक बार डीपली स्टडी करना चाहिए। हमने पहले भी इस पर वीडियो बनाई है और लोअर लेवल पर भी बनाई है, हायर लेवल पे भी बनाई है और आज भी मैं आपके साथ वीडियो बना रहा हूँ। कंपनी का अगर आप फ्यूचर आउटलुक देखेंगे, कंपनी को समझेंगे तो आप घबराएंगे नहीं। और अगर आप शॉर्ट टर्म सिनेरियो में इस मार्केट में आए हैं, इस तरीके के शेयर आपके पोर्टफोलियो में टिक नहीं पाएंगे और ये आपके पोर्टफोलियो से आउट हो जाएंगे, इनको बिकवा दिया जाएगा, क्योंकि जो कहीं ना कहीं जो है स्मार्ट मनी अब इनके अंदर एंट्री कर रहा है, क्योंकि इनके अंदर अब अच्छी गिरावट आ चुकी है। और जिन लोगों ने शॉर्ट टर्म के हिसाब से पैसा लगाया है उनके लिए थोड़ा नियर टर्म में अभी और भी पेन दिख सकता है इस स्टॉक के अंदर, तो थोड़ा सतर्क रहकर काम करें। PTC India finance अगर आपके पास है तो मेरी नजर में आपको होल्ड करना चाहिए, अभी सेलिंग के बारे में नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि पावर सेक्टर की रैली अभी खत्म नहीं होती दिखती, क्योंकि रैली अभी काफी बड़ी चलनी है। कंपनियों के पास काफी बड़े कैपेक्स प्लान है जो ऑन ग्राउंड होंगे और ये उस, उसको ऑन ग्राउंड करने के लिए उन कंपनियों के फंड्स की जरूरत है और फंड्स जो है PTC India finance, REC, PFC, IREDA जैसी कंपनियों से आना है। तो मुझे लगता है थोड़े बहुत दिन बाद ये आपको शेयर्स फिर से यहाँ से वापस चलते हुए दिखाई देंगे, पर उस समय आप अगर आप बेचकर आज निकल जाएंगे तो उस समय आप लेने की चेष्टा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आप जो है जब तक नुकसान कर चुके होंगे। उम्मीद करता हूं PTC India finance को लेकर आज आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा और अगर आप इस शेयर को लेकर घबरा रहे हैं तो आपकी घबराहट दूर हो जाएगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मुलाकात करते हैं एक नई वीडियो के साथ। फिलहाल के लिए नमस्कार।